चलो भाई, मंडे नाइट रॉ की व्यूअरशिप फिर से अपने पुराने हालातों में आ चुकी है। जैसे वो डायलॉग नहीं है, चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात। लास्ट वीक की जो व्यूअरशिप थी मैंने आपको बताई थी 1.884 मिलियन व्यूअर्स थी, और इस हफ्ते की जो व्यूअरशिप है वो है 1.533 मिलियन व्यूअर्स। तो ये पुराने से जैसे मतलब पुराना वाला हिसाब है वैसा हो चुका है। और ऑब्वियसली इस वाले शो पर सीएम पंक भी नहीं थे, पहले से एडवर्टाइज नहीं किया था, तो सबको ऑब्वियसली पता ही था पहले से कि यार अगर सीएम पंक को एडवर्टाइज नहीं किया तो इसका मतलब कि वो बंदा आएगा नहीं, क्योंकि इस टाइम पर डब्ल्यू डब्ल्यू उनके नाम से टिकट्स भी बेचना चाहिए। टिकट्स बिकी भी थी, लेकिन इवेंचुअली सीएम पंक नहीं थे रॉ में, और अकेले सीएम पंक रेटिंग्स हमेशा नहीं लेके आ सकते। और ये तो वैसे सीएम पंक लगातार भी आएंगे तो भी मुझे लग रहा है कि या तो व्यूअरशिप ऊपर जाएगी या फिर ऐसे होगा कि कुछ भी नहीं हुआ अंतर, क्योंकि जिन लोगों को शायद देखना है रॉ उनको अभी तक देखना शुरू कर देना चाहिए था, क्योंकि सीएम पंक के आने से पहले भी जब ट्रिपल एच कंटेंट प्रोड्यूस कर रहे हैं तो एक स्टेबिलिटी दिख रही है। बाकी सीएम पंक उसमें कैटलिस्ट का रोल प्ले कर सकते हैं आने वाले कुछ हफ्तों में, वो तो खैर आगे रॉ की व्यूअरशिप आएगी, ज़्यादा बात कर दिया जिसके बारे में। Welcome है आपको वॉइस ऑफ रेसलिंग के वॉइस ओवर वाले एपिसोड में। और ब्रॉक लेसनर की डॉटर ने एक रिकॉर्ड तोड़ दिया अपने स्कूल का, वो है शॉर्ट पुट में वो जो बॉल फेंकते हैं वो, वो वाला जो स्पोर्ट होता है ये। तो यहाँ पे जो उनको मतलब पहले तो ये ब्रॉक लेसनर की तरह दिख रही है बिल्कुल, तो थोड़ा बहुत मैं देख रहा था कि लोग पता नहीं ट्रोल भी करने लग गए कि अरे लगता है ब्रॉक लेसनर की सारे जेनेटिक्स आ गए उनके पास, कुछ मम्मी से आए नहीं है। और सही में वैसे ऐसे लगता है जैसे कि ब्रॉक लेसनर को बस लंबे बाल कर दिए तो उनकी डॉटर बिल्कुल वैसी नज़र आती है। और आ, मतलब अब आने वाले टाइम में अब लोग ये भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि शायद ये डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी के अंदर आएँ और देखते हैं ब्रॉक लेसनर इस चीज़ में क्या रोल प्ले करते हैं, क्योंकि ब्रॉक लेसनर अलग टाइप के हैं, आपको पता ही होगा। ऐसा नहीं है कि भाई हाँ मेरी बेटी है तो लेके आ जाता हूँ, उनका सोच विचार करने का तरीका ही बिल्कुल अलग है। तो आने वाले टाइम में प्रोनाउंसिएशन मुझे नहीं पता नाम की, मिया लेसनर ऐसे करना चाहिए इसको, या फिर जिसको पता है बता देना। लेकिन इन्होंने शॉर्ट पुट में 18.50 मीटर्स का जो रिकॉर्ड है उसको बना दिया है। अगली स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं, और ये रैंडी ऑर्टन के इम्पल्सिव पॉडकास्ट से है। बहुत सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ अभी इस पॉडकास्ट के अंदर जो कि रैंडी ऑर्टन ने बताई और बहुत इंटरेस्टिंग है। सबसे पहले तो रैंडी ऑर्टन ने इस बात को क्लियर किया कि भाई मैं कभी हॉलीवुड में नहीं जाने वाला। तो ये मतलब आपका एक बहुत बड़ा रीज़न हो सकता है रैंडी ऑर्टन का सुपर फैन बनने का, क्योंकि एटलीस्ट रैंडी ऑर्टन वो सुपरस्टार हैं जो कि किसी भी रीज़न की वजह से डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी को नहीं छोड़ने वाला है। वो कहते हैं मैं यहीं हूँ, मैं यहीं रहूँगा। और वो साथ में ये भी बोलते हैं कि अभी जब मेरे को ये प्रॉब्लम हुई पूरी, जो मैंने पूरे अट्ठारह महीनों को ऑलमोस्ट ब्रेक लिया था, तो इस टाइम में उनको कैसे पता चला कि कैसे हर एक मोमेंट को वो जीना चाहते हैं, हर एक दिन जो कि वो डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी के अंदर है वो किसी भी दिन को फॉर ग्रांटेड नहीं लेना चाहते। उन्होंने बोला कि ये ऐसा लग रहा है कि जैसे उनकी दूसरी नई शुरुआत हुई है। और भाई उन्होंने एक ऐसी बात भी बताई ना कि आप तो शॉक एंड सरप्राइज हो जाओगे, और रिडल के लिए शायद आप थोड़ा सा प्रेस करोगे ये सुन के। उन्होंने बोला कि मेरे साथ ऐसी सिचुएशन हो गई थी कि मैं रिंग में कुछ मिनट से ज़्यादा खड़ा नहीं रह पाता था, मेरे पैरों में इतना ज़्यादा दर्द होता था। इवन जब मैं बैठता भी था, प्लेन में बैठा या फिर कहीं बैठा हुआ तो मेरे को अपने पैर फील नहीं होते थे। इस इस कंडीशन में वो आ गए थे। तो अगर रिडल मेरे साथ नहीं होते या फिर टैग टीम मैच में मतलब टैग टीम के तौर पर हम नहीं चल रहे होते, तो मुझे नहीं लगता बिल्कुल भी कि मैं इस तरीके से सर्वाइव कर पाता। और रिडल ने मेरे लिए काम जो है बहुत ज़्यादा आसान कर दिया और इस बात से वो बहुत ज़्यादा खुश है रिडल के लिए। और इवन उन्होंने पहले भी ये बोला था कि अपने पूरे डब्ल्यू डब्ल्यू करियर में उनको जो मज़ा रिडल के साथ काम करके आया है वो और कहीं पे भी नहीं आया। तो ये उन्होंने बहुत ज़्यादा जम जम के तारीफ करी रिडल की और ऑब्वियसली टैग टीम में होने की वजह से फ़ायदा होता है और इस वजह से रैंडी ऑर्टन इतना आगे कंटिन्यू कर पाए। जेडी मैकडोना को उन्होंने बहुत ज़बरदस्त आरकेओ लगाया था, उसको भी उन्होंने बोला, उसके बारे में उन्होंने बोला कि मैं सैटरडे को शिकागो में ही मिला सीधा सर्वाइवर सीरीज में जेडी मैकडोना से और वो बंदा ये बात अच्छे से जानता था कि he had a large head. तो उन्होंने बोला कि भाई इस तरीके से, फिर मैंने दिमाग में सोचा कि इसको जो है आरकेओ ठोक देते हैं, तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग था। एंड गाइस रैंडी ऑर्टन ने एक ऐसी बात बोली है कि ये भी आपको बहुत ज़्यादा खुश कर देगी। वो चाहते हैं कि डब्ल्यू डब्ल्यू में सबसे ज़्यादा वर्ल्ड चैंपियनशिप होल्ड करने का रिकॉर्ड वो अपने नाम करें। वो बोलते हैं कि मैं ज़्यादा टाइम तक डब्ल्यू डब्ल्यू में रहना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि मैं अपने फै-, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ भी टाइम स्पेंड करूँ। और इसके लिए उन्होंने ट्रिपल एच को क्रेडिट दिया कि जब से वो गेम में आए हैं वो इस बात को समझते हैं, तो अब जो एनवायरनमेंट है वो और ज़्यादा आस-, आसान है। और वो साथ में फिर बोलते हैं कि मैं जितना ज़्यादा बेटर, जितना ज़्यादा अच्छा कर सकूँ वो होगा, और ये मेरा गोल है कि मैं सबसे ज़्यादा चैंपियनशिप जीतने का रिकॉर्ड अपने नाम करूँ। और अभी आपको पता है रैंडी ऑर्टन ज़्यादा दूर है नहीं, अगर जॉन सीना के बाद लिस्ट में थोड़ा सा नीचे आए तो फिर ये ट्रिपल एच और रैंडी ऑर्टन यही सारे नाम आते हैं। अब हम कह सकते हैं कि अगर रैंडी ऑर्टन का गोल ही ये है तो डेफिनेटली इस आइडिया के साथ वो पुश तो करेंगे, और अगर थोड़ी सी भी चीज़ें वर्क करती हैं तो फिर रैंडी ऑर्टन, जॉन सीना नहीं तो क्या पता 17 टाइम वर्ल्ड चैंपियन पहले आपको रैंडी ऑर्टन ही बनते हुए दिख जाए। तो ये कुछ और बातें थी, अभी आने वाली वीडियोस के अंदर भी कुछ आपको चीज़ें बताऊंगा। लेकिन जैसा मैंने एक्सपेक्ट किया था कि भाई लोगन पॉल के साथ एक इंटरव्यू है, पॉडकास्ट है, तो उसी तरीके से ये गया है। सैमी ज़ेन और केविन ओवेंस के लिए एक थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई है। प्रॉब्लम ये है कि इन दोनों को इंजरी हुई है सच में, और इसकी वजह से शायद टेलीविजन से गायब हो सकते हैं आने वाले कुछ टाइम के लिए। और डब्ल्यू डब्ल्यू ने अपने वो जो सुपरस्टार्स की लिस्ट है उसमें भी देखो एक बहुत बड़ा चेंज किया है। सैमी ज़ेन को हटा के सीएम पंक आ चुके हैं और केविन ओवेंस को हटा के रैंडी ऑर्टन आ चुके हैं। तो लेटेस्ट इस समय डब्ल्यू डब्ल्यू का जो ग्राफिक है वो है। और मुझे ये भी देख के अच्छा लग रहा है कि सीएम पंक बिल्कुल ऐसे हमेशा फ्रंट में नहीं है, क्योंकि वरना ऐसे लगता कि भाई सीएम पंक कंपनी से ज़्यादा बड़ा लग रहा है, क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने मतलब काम तो किया है वैसे रिटर्न करने के बाद से कि वो लग रहे हैं ऐसे कि भाई ये तो बहुत ही ज़्यादा बड़ा सुपरस्टार हो गया बहुत दूसरे लोगों के सामने, क्योंकि नंबर्स में भी प्रूफ हुआ है, रिएक्शन में भी प्रूफ है, हर, हर जगह हम कह सकते हैं कि वो चीज़ प्रूव हुई है। लेकिन ये डब्ल्यू डब्ल्यू कुछ मोमेंट पर उनको साइड में रख रही है, I think ये एक सही चीज़ है। और जेरिको ने इसके बारे में बात भी करी कि क्या वो सरप्राइज हुए, वो कह रहे हैं मैं जरा सा भी सरप्राइज नहीं हुआ जब मैंने सीएम पंक को डब्ल्यू डब्ल्यू में देखा, क्योंकि विंस मैकमैहन वाला एटीट्यूड कैरी किया है ट्रिपल एच ने कि भाई पैसों की जहां पर बिजनेस बनाने की बात हो वहां पर दूसरी सारी चीज़ों को साइड में रखा जाता है, और ये चीज़ ट्रिपल एच ने सीखी और इसी वजह से वो ये चीज़ कर पाए। तो तुम देख भी लो भाई, सोशल मीडिया पर नंबर्स भी ज़्यादा है तो डब्ल्यू डब्ल्यू को बेनिफिट हो, और इस वजह से ये चीज़ मुझे ज़्यादा सरप्राइज नहीं करती। ये क्रिस जेरिको का कहना था। और ऑब्वियसली उन्होंने कोई ऐसे कुछ बैड टर्म्स पे नहीं रखा सीएम पंक को, जो कि मुझे देख के अच्छा लगा कि भाई वो ए डब्ल्यू से गए ना, तो ऐसे कि भाई हमारी कंपनी से बंदा चला गया दूसरी कंपनी में, तो वैसा वाला नहीं था। और I think Chris Jericho जैसे बंदे बातें सही कर लेते हैं, कभी कभी हो जाती है इधर उधर, लेकिन कुछ हैं बिल्कुल ए डब्ल्यू वाले ही, वो मुझे थोड़े से ऐसे टेढ़े मेढ़े से लगते हैं। बट आपका क्या ओपिनियन है क्रिस जेरिको के इस ओपिनियन के बारे में on CM Punk? Drew McIntyre का वो वाली चीज़ आपको पता ही है जो मैंने कल वाली वीडियो में कवर भी करी थी, जहाँ पर वो क्या कहते हैं कि आजकल तो सुपरस्टार फायर रिलीज कुछ भी करके वापस आ जाते हैं और उनको फिर कोई उनको कोई पूछने वाला, उनको कोई उल्टा बोलने वाला है, फिर उनको माफ़ी मिल जाती है। तो ड्रू मैकेंटायर ने उस पूरी वीडियो को एक बार फिर से ट्वीट किया और जब उन्होंने दोबारा से ये किया तो उन्होंने सेम वही बात कैप्शन में लिखी जो उन्होंने अपने प्रोमो में बोली थी। और अब वो ज़्यादा कर रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि सीएम पंक के ऊपर भी उनकी नज़रें हैं, ना चाहते हुए भी इनडायरेक्टली डायरेक्ट वे में उनके कुछ बातें बोली जा रही है सीएम पंक के बारे में। और इस पॉइंट पे मुझे लगता है कि हर एक बंदे को सीएम पंक के बारे में कुछ ना कुछ बोलना चाहिए ताकि लोग भी उसके बारे में बात करें। और उसके बाद अगर इन फ्यूचर के लिए कोई प्लान होता है डब्ल्यू डब्ल्यू के लिए तो यहाँ से स्टोरी पिक करी जा सके कि देखो सीएम पंक के आते ही ड्रू मैकेंटायर ने किसी सुपरस्टार ने क्या बोला था। एक बहुत सैड चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, वैसे तो मैं कल रॉ वाली वीडियो में इसको बोलने वाला था लेकिन पता नहीं दिमाग से निकल गया, और वो है कि डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर अब हीट वर्ड जो कि जे ऊसो का है वो और अब नहीं होने वाला। और उसके पीछे रीज़न ये है कि जो डब्ल्यू डब्ल्यू इसका ट्रेडमार्क है उसको अपने नाम नहीं कर पाई। 2021 से ही एक प्रो रेसलर हैं केजी हफमैन, उनके पास ये जो है पहले से ही ट्रेडमार्क पड़ा हुआ है और ये ट्रेडमार्क उनके पास है, इसकी वजह से डब्ल्यू डब्ल्यू इसका यूज़ नहीं कर सकती। तो मतलब मर्चेंडाइज भी नहीं होगी अब यीट वाली, ना यीट वाला वर्ड वो बोल सकते हैं। और कहीं ना कहीं रोमन रेंस का इसमें कोई असर तो नहीं हो गया कि भाई वो चाहते थे यार ये यीट मत यूज़ करो, मेरे को बहुत बुरा लगता है, लेकिन ये चीज़ अदर वे में जो है हो गई है जे उसो के साथ और ये चीज़ अब नहीं होगी। भाई कितना मस्त है। अभी इवन आपने कल रॉ में भी देखा होगा जब वो यीट पंचेस मार रहे थे उनको तो क्राउड कैसे यीट यीट कर रहा था, तो वो बड़ा कूल लग रहा था। बट अब भाई ये नहीं होगा और डब्ल्यू डब्ल्यू यूजुअली ऐसा ट्रेडमार्क हारती नहीं है, लेकिन क्योंकि पहले से ही था तो क्या पता आने वाले टाइम में डब्ल्यू डब्ल्यू इसको करे। इवन जो उन्होंने वीडियो पैकेज भी चलाया था वहाँ से भी उन्होंने जो यीट वर्ड है उसको हटा दिया था, मतलब उसको ब्लर कर दिया था। तो ये चीज़ें होती है भाई, ये पॉलिसी होती है, पॉलिसी ऐसी पॉलिसी होती है कि डब्ल्यू डब्ल्यू को भी फिर उनके सामने झुकना पड़ जाता है। और ड्रू मैकेंटायर ने इस पर और ट्रोल कर लिया। भाई ड्रू मैकेंटायर पता नहीं क्या ही कर रहे हैं सोशल मीडिया पे। ये जिमी ऊसो की वो वाली क्लिप है जहाँ पर वो ईट यो नो ईट करके कह रहे हैं और इसी वाली पूरी वीडियो को ही उन्होंने डाल दिया। और ड्रू मैकेंटायर जे उसो के तो अलग पंगे हैं, तो इनको देखने में मजा आएगा। अभी जे उसो ने काउंटर नहीं किया, तो मैं देखना चाहूँगा ड्रू मैकेंटायर के इस कैरेक्टर के सामने जो काउंटर है जे उसो का वो किस तरीके से होता है। अगली स्टोरी गाइस सीएम पंक से रिलेटेड है और सीएम पंक का एक सीक्रेट टेस्ट होने वाला है डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी में, डब्ल्यू डब्ल्यू के हायर अप्स की तरफ से ही। अभी आपको पता है, मैंने आपको बताया था कि एक न्यूज़ आई थी कि डब्ल्यू डब्ल्यू और सीएम पंक के कॉन्ट्रैक्ट के बीच में एक बिहेवियर क्लॉज भी है, जिसका मैंने आपको सिंपल सा मतलब एक्सप्लेन किया था कि भाई हद में रहना है हर किसी को, है ना, ऐसे इधर उधर नहीं जा सकते। तो अभी डब्ल्यू डब्ल्यू डेव मेल्टजर के अकॉर्डिंग एक टेस्ट करेगी सीएम पंक का कि जब वो उनके हाथ में हार थमाएगी तो उस पर सीएम पंक कैसे रिएक्ट करते हैं। डब्ल्यू डब्ल्यू सीधा अपने जो ट्रिगर्स हैं उनको पुल नहीं करना चाहती, क्योंकि इवेंचुअली डब्ल्यू डब्ल्यू को CM Punk versus Roman Reigns के मैच की तरफ जाना है, जिसके बारे में अभी से कुछ नहीं कहा जा सकता कि अगर मैच हो रहा है तो फिर कौन सा सुपरस्टार जीतेगा। लेकिन किस तरीके से सीएम पंक का जो बिहेवियर है अब होता है जब उनको थोड़ी बहुत अपने डिसअपॉइंटमेंट फेस करनी पड़े या फिर हमेशा वो टॉप पर ना आए, उसके बाद डब्ल्यू डब्ल्यू कुछ डिसाइड करेगी सीएम पंक के लिए। और ये बिल्कुल बेसिक सी चीज़ है I think, क्योंकि ये बात भले ही कोई बोले ना, लेकिन ये तो ऑब्वियस है बहुत कि ऐसे ही डब्ल्यू डब्ल्यू सीधा थोड़ी ना जंप कर दी किसी चीज़ के ऊपर। मान लो सीएम पंक ने एंड में जाके कुछ कांड कर दिया जो कि अब लग तो नहीं रहा उनको देख के करेंगे तो ऐसा चलेगा भाई। तो भले ही नाम कितना बड़ा हो, सब कुछ अच्छा चल रहा हो, लेकिन भाई डब्ल्यू डब्ल्यू तो डब्ल्यू डब्ल्यू ही है, वो अपने हिसाब से ही चलेगी। और पता नहीं कॉन्ट्रैक्ट में क्या है, कहीं कॉन्ट्रैक्ट में ऐसा तो नहीं है सीएम पंक का कि भाई मैं सारे मैच जीतूंगा ही तभी मैं, <laughs> पता नहीं, तो ज़्यादा ही कुछ ऐसा नेगेटिव हो गया बोलने के, मुझे ऐसा लगता नहीं है। बट यस, अभी आने वाले टाइम में आपको कुछ ऐसा दिखेगा जहां पर डब्ल्यू डब्ल्यू टेस्ट करेगी सीएम पंक को। अगली स्टोरी गाइस रोमन रेंस के रॉयल रंबल अपोनेंट और इन सारी चीज़ों से रिलेटेड है। तो इसके बारे में भी रेसलिंग ऑब्जर्वर रेडियो के डेव मेल्टजर ने यही कहा कि मेरे हिसाब से तो वो जो मैच है वो अगेंस्ट रैंडी ओर्टन है रोमन रेंस का। और भी आइडियाज़ है, लेकिन केविन ओवंस के साथ डब्ल्यू डब्ल्यू जाएगी नहीं, पंक के, के साथ काम करेंगे वो, लेकिन आगे जाके। और केविन ओवंस ने तो भाई खुद ये बोल दिया कि टू बी ऑनेस्ट मुझे अब करना ही नहीं है रोमन रेंस के साथ मैच। और उन्होंने कहा कि फैंस इससे ज़्यादा डिजर्व करते हैं क्योंकि ऑलरेडी मुझे बहुत शॉट्स मिल चुके हैं और जो चीज़ें मेरे लिए वर्कआउट नहीं करी, तो अब मैं खुद ही नहीं चाहता कि मेरा मैच हो रोमन रेंस के साथ। ये बंदा भाई बहुत ऑनेस्ट है, इसने तो सीधा सीधा ही बोल दिया नहीं मेरे को चाहिए ही नहीं मैच। और मैं वैसे सही में बोलूँ, भले ही मैच बहुत बार हो गया, रॉयल रंबल तो पिछली उठा के देख लो आप, शायद तीनों बार हुआ है ना रॉयल रंबल में। ये लास्ट ईयर मैंने कुछ ऐसा स्टैट बताया था, अगर मुझे अगर मैं सही हूँ तो, तो इस बार भी अगर हो गया तो भाई ये तो अलग ही हो जाएगा कि यार हर बंदा रॉयल हर बार रॉयल रंबल में ये बंदा कैसे रोमन रेंस के सामने आ जाता है। बट ये अच्छा लगा कि इस तरीके से बोला है केविन ओवंस ने इस बात को। बाकी एल ए नाइट भी एक नेम है, तो मैं तो उनको कभी भी साइड लाइन नहीं करूँगा, वो लगातार लाइव इवेंट्स में बोलते ही आ रहे हैं रोमन रेंस के बारे में, तो क्या पता इस चीज़ के ऊपर भी डब्ल्यू डब्ल्यू सोच विचार कर सकती है। डब्ल्यू डब्ल्यू के करंट टॉप मर्चेंडाइज सेलर आप देख सकते हो, नंबर वन पर सीएम पंक, एल ए नाइट, फिर रैंडी ओर्टन, फिर उसके बाद एल ए नाइट की दूसरी वाली मर्च और उसके बाद जॉन सीना। तो देख लो भाई एल ए नाइट का दबदबा यहाँ पे भी कितना सही वाला चल रहा है। और डब्ल्यू डब्ल्यू ने नई मर्चेंडाइज निकाल दी है सीएम पंक की, हेल फ्रोज ओवर। और ये तो भाई बहुत मस्त ग्राफिक लग रहा है, मतलब आगे का जो पूरा फ्रंट वाला है और वो जो फ्रोज के ओ में सीएम पंक का वो यूज़ किया है हाथ का, तो अच्छा लग रहा है। और ये और ज़्यादा हेल्प करेगा सीएम पंक की मर्चेंडाइज को आगे सेल में ले जाने में, जो कि वैसे भी आपको पता है इस समय टॉप ही कर रही है। रैंडी ओर्टन का भी नया रेंडर आ गया, जो भाई मतलब क्या है, इसको तो इसको तो ऐसे लग रहा है कि क्या मतलब चालीस साल के ऊपर भी जाके बंदा ऐसा कैसे कर रहा है। और ये नया रेंडर भी अब लिस्ट में शामिल हो गया और हेयर की जो लेंथ है वो भी बड़ी सही लग रही है। और रिडल के साथ रह के मुझे लग रहा था वो थोड़ी बहुत दाढ़ी वाड़ी रखी हुई थी, वो रैंडी ओर्टन के ऊपर मैट रिडल का इफेक्ट था। अब बैक टू बीइंग रैंडी ओटन हो चुके हैं रैंडी ओटन, और अब तो भाई अभी हील नहीं है तो थोड़ी सी अभी खतरनाक साइड थोड़ी सी छुपा के रखेंगे, जब निकलेगी हील वाली तो फिर तो क्या कहर ही होगा इस फिजिक के साथ रैंडी ओटन का। एजे स्टाइल्स के बारे में बात कर लेते हैं तो भाई मैं मेरे को भी नहीं याद मैंने कितनी बार आपको बता दिया कि डब्ल्यू डब्ल्यू कह रही है कि अब मतलब सोर्सेस के अकॉर्डिंग कि स्मैकडाउन में इस हफ्ते या नेक्स्ट वीक आने वाले हैं एजे स्टाइल्स। अब रेसलिंग ऑब्जर्वर रेडियो की तरफ से ये अपडेट है कि the current plan is for former W W champion AJ Styles to return to SmackDown this week at last. क्या ये होगा सच में, क्या ऐसा होने वाला है भाई? अब कह तो रहे हैं अगले हफ्ते मतलब इस हफ्ते की जो स्मैकडाउन है उसमें होने वाला है, बाकी वो स्मैकडाउन देख के ही पता चलेगा। इम्पल्सिव पॉडकास्ट में लोगन पॉल ने भाई मतलब कैरेक्टर वर्क देखो डोमिनिक का, वो बोलते हैं मैंने डोमिनिक को बोला कि यार तुम्हारे पापा तो लेजेंड हैं, ओ वाह क्या कमाल की बात है, लेकिन उसका रिप्लाई किया डोमिनिक ने या एफ that guy. मतलब वहाँ पे कोई कैमरा नहीं चल रहे, वहाँ पर कोई स्टोरी नहीं चल रही, लेकिन उसके बावजूद भी डोमिनिक मिस्टीरियो ने ये रिप्लाई किया है लोगन पॉल को। तो अपने कैरेक्टर में भाई इतना ही मत घुस जाना है कि जब एंड में जाके याद मतलब सर्टिफिकेट में लिखना हो कि पिताजी कौन है तो फिर पिताजी को डिसरिस्पेक्ट से नाम लिख दो। तो ये जो कैरेक्टर वर्क है वो behind the scene behind the curtain भी ऐसा ही चल रहा है डोमिनिक मिस्टीरियो का। और भाई अब तो उनके सौ मैचेस भी हो चुके हैं और वो ऐसा करने वाले दूसरे सुपरस्टार हैं कोडी रोड्स के साथ इस साल के लिए। बाकी गाइस आज की वीडियो इतनी सी थी, अगर आपको अच्छी लगी तो like share subscribe notification bell को ऑन कर दो, और तब तक आप जिंदगी के मजे लो, वरना पता है ना जिंदगी आप समझ ले लेगी।